नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Israel और Hamas के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है वो हर रोज भीषण होता नजर आ रहा है। किस तरीके से अब तक पंद्रह दिन बीत चुके हैं और कई हजार बेकसूर बच्चों और लोगों की जान जा चुकी है, इसकी तस्वीरें लगातार Israel और फिलिस्तीन से सामने आई हैं। दुनिया भी इस युद्ध को लेकर दो खेमों में बटी हुई है, जहां भारत में भी भारत सरकार ने Israel का समर्थन किया है, तो वहीं कई राजनीतिक दल और कई ऐसे संगठन हैं जो कि खुलकर Hamas जैसे क्रूर आतंकी संगठन का समर्थन कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज बेहद हैरान करने वाली तस्वीरें जम्मू कश्मीर से सामने आई हैं, जहां पर पीडीपी प्रमुख और जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने फिलिस्तीन के समर्थन में रैली निकाली है। जी हां, फिलिस्तीन का झंडा हाथों में लिए महबूबा मुफ्ती ने कश्मीर में फिलिस्तीन जैसे हालात बन रहे हैं, इस तरह की बातें कही, तो वहीं दुनिया भर के तमाम देशों पर भी वो भड़की और कहा कि दुनिया भर के देश Israel पर दबाव डालकर युद्ध रुकवाएं। ये महबूबा मुफ्ती की ओर से बयान दिया गया है। महबूबा मुफ्ती ने हाथों में बच्चों की तस्वीर ली हुई थी और ये वो कहती नजर आई कि दरअसल फिलिस्तीन में मासूम बच्चों पर अत्याचार हो रहा है, उनकी मौत हो रही है। यूक्रेन में जब ऐसे हालात बने तो दुनिया भर के देश इकट्ठा हो गए, लेकिन फिलिस्तीन के समर्थन में कोई बयान नहीं दिया जा रहा है। ये महबूबा मुफ्ती ने इस रैली के दौरान कहा है। जाहिर तौर पर Hamas के खिलाफ ये युद्ध है और जाहिर तौर पर Hamas एक आतंकी संगठन है, लेकिन महबूबा मुफ्ती जैसे जो राजनीतिक दल के नेता हैं वो खुलकर इस क्रूर आतंकी संगठन का समर्थन कर रहे हैं।
अभी तक Palestine में 1500 बच्चे मारे गए हैं। अभी तक हजारों की तादाद में Palestine में बेगुनाह लोग मारे गए हैं और सारी दुनिया तमाशे देख रही है। जब यूक्रेन में 500 बच्चे दो सालों के अंदर मारे गए तो सारा दुनिया जो है चीखने लगा। आज Palestine में 1500 बच्चे, हजारों की तादाद में लोग मारे जा रहे हैं, कोई बात नहीं कर रहा है। हम दुनिया के मुल्कों से कहते हैं कि आप Israel पे दबाव डाल के सीज फायर कराओ। इस वक्त Palestine में जुल्म हो रहा है, वहाँ सप्लाई बंद है, वहाँ दवाइयाँ बंद है, वहाँ खाना बंद है, वहाँ पीना बंद है, वहाँ लोगों पे लोगों पे गोलियां चल रही है, बमबारी हो रही है। जो हॉलोकास्ट में ज्यूज के साथ हुआ था, आज Israel वही फलस्तीनियों के साथ कर रहा है और इसके नताइज आने वाले वक्त में बहुत खतरनाक हो सकते हैं। दुनिया में ऑलरेडी बहुत दहशतगर्दी है, मगर ये करने से दुनिया में दहशतगर्दी, जब आप नाइंसाफी करोगे तो लोग जो है और लोग बंदूकें उठाएंगे और दुनिया में हालात खराब होंगे। इसलिए हम कहते हैं Israel के जालिमों को, जालिमों Palestine को खाली कर दो, खाली करो।
Palestine को खाली करो, Palestine को खाली करो। Go back, go back, Israel go back, Israel go back, go back, go back, Israel go back, go back, go back, Israel go back, go back, go back, Israel go back, go back.
तो Israel और Hamas के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है, पंद्रह दिन बीत चुके हैं, हालात लगातार बिगड़ते नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से ये युद्ध छिड़ा हुआ है, चूंकि सबसे पहले आतंकी संगठन Hamas ने Israel पर हमला किया, लेकिन उसके बाद जब जवाबी कार्रवाई Israel ने की तो उसमें जाहिर तौर पर Hamas के परखच्चे उड़ा दिए। एक तरीके से देखा जाए तो जिस तरीके से Hamas के ठिकानों को ध्वस्त करने का काम किया है और जाहिर तौर पर जो Israel के प्रधानमंत्री हैं Benjamin Netanyahu, उनकी तरफ से ये कहा गया है कि वो Hamas के एक-एक व्यक्ति को जब तक खत्म नहीं कर देते तब तक ये युद्ध नहीं रुकेगा। लेकिन Hamas जैसे आतंकी संगठन का समर्थन महबूबा मुफ्ती जैसे नेता कर रहे हैं और महबूबा मुफ्ती खुलकर Israel के खिलाफ नारेबाजी उनकी तरफ से की गई और ये कहा गया कि Israel के जालिमों फिलिस्तीन को खाली करो, फिलिस्तीन के मुसलमानों हम तुम्हारे साथ हैं, इस तरीके की नारेबाजी की गई। पुलिस के जो वाहन थे उस पर चढ़कर जो है महबूबा मुफ्ती ने ये नारेबाजी की है। तमाम जो समर्थक थे वो उनके साथ मौजूद थे, लेकिन जब वो लाल चौक की ओर आगे बढ़ रहे थे श्रीनगर में तो वहां पर पुलिस ने उन्हें रोक लिया। लेकिन इस दौरान ये साफ तौर पर जो तस्वीरें कहीं ना कहीं नजर आ रही हैं, भारत में कई जगहों पर इस तरीके की तस्वीरें नजर आई हैं। जब से भारत सरकार ने ये घोषणा की है कि वो इस युद्ध में Israel के साथ हैं, चूंकि ये युद्ध जो है वो आतंकवाद के खिलाफ है और आतंकवाद के खिलाफ कोई भी देश कार्रवाई करेगा तो हम उसका समर्थन करेंगे, ये बार-बार भारत की ओर से कहा गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने न सिर्फ Israel पर जो अटैक हुआ उसको लेकर निंदा की, बल्कि Gaza के अस्पताल पर भी जो हमला हुआ था वहां पर जो जानें गई थी उसको लेकर भी मानवता और संवेदना प्रधानमंत्री Narendra Modi की ओर से जाहिर की गई। लेकिन ऐसा देखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं इस युद्ध की आड़ में कई राजनीतिक दलों के नेता ऐसे हैं जो अपनी बौखलाहट दिखा रहे हैं, क्योंकि महबूबा मुफ्ती किस तरह की नेता हैं और किस तरह के उनके बयान रहते हैं, किस तरीके से वो जम्मू कश्मीर में पत्थरबाजों का, अलगाववादी ताकतों का समर्थन करती हैं, वो पाकिस्तान जैसे देश से डायलॉग की पेशकश करती हैं कि पाकिस्तान, अ, के साथ बातचीत होनी चाहिए, वो आतंकी चेहरों का समर्थन करती हैं। तो ये है महबूबा मुफ्ती और जाहिर तौर पर उनकी तरफ से अगर ये फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी की गई है तो कोई, अ, हैरान करने वाली बात नहीं है, क्योंकि इससे पहले वो खुलकर फिलिस्तीन का समर्थन कर रही हैं और उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि वहां मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है। लेकिन क्या उन्हें Israel की वो तस्वीर नजर नहीं आती जहां पर महिलाओं के साथ बर्बरता की गई है, जहां पर हमास के आतंकवादियों ने Israel के रिहायशी इलाकों में घुसकर ताबड़तोड़ फायरिंग की है, कितनी बर्बरता के साथ महिलाओं की हत्या की गई है, किस तरीके से उन्हें निवस्त्र करके घुमाया गया है, ये तमाम हैरान कर देने वाली तस्वीरें Israel से सामने आई, जिसके बाद Israel के प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu ने यह भी कहा कि हम किसी भी बेकसूर की जान नहीं लेंगे Palestine के, लेकिन हम हमास के एक एक व्यक्ति को खत्म करेंगे। और आज युद्ध का पंद्रहवां दिन है जब हमास पर लगातार कार्रवाई हो रही है, लेकिन इस कार्रवाई की बौखलाहट हिंदुस्तान में दिखाई दे रही है। भारत में बैठे कुछ देश विरोधी ताकतें खुलकर Israel में हमास जैसे आतंकी संगठनों का समर्थन कर रही है और इस तरीके से Palestine के समर्थन में नारेबाजी हो रही है, प्रदर्शन हो रहा है और उसका नेतृत्व कर रही हैं mehbooba मुफ्ती जैसी नेता जो सड़कों पर बैठकर हाथों में पोस्टर लिए Palestine का समर्थन करती नजर आई और इस तरीके से कश्मीर को भी Palestine बनाकर रखा है, ये mehbooba मुफ्ती का दावा है। जब से कश्मीर से 370 खत्म किया गया है, कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है, उसके बाद से कश्मीर में कहीं ना कहीं इन तमाम राजनीतिक दलों, चाहे फिर वो mehbooba मुफ्ती हो, फिर चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, उनकी पार्टी के नेता हो, उनकी एक राजनीतिक तौर पर उन्हें बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि पत्थरबाजों और अलगाववादियों की आड़ में उन्होंने जो राजनीतिक रोटियां अपनी कश्मीर में सेकी हैं, जिस तरीके के आ, मामले कश्मीर में सामने आए हैं, जिस तरीके से वहां खून खराबा नजर आया है, तो जाहिर तौर पर ये जो हो रहा है ये कश्मीर में mehbooba मुफ्ती के लिए बड़ा झटका है। और यही वजह है कि महबूबा की बौखलाहट इस तरीके से देखने को मिली है, जहां वो दरअसल जो हमास के लोग मारे गए हैं उनके प्रति अपनी संवेदना जाहिर कर रही है और इस तरीके से हाथों में पोस्टर लिए Palestine का झंडा लहराते हुए mehbooba मुफ्ती ये भी कह रही हैं कि यूक्रेन पर तो सभी बोले, लेकिन Palestine पर सबने चुप्पी साध ली। उन्होंने कहा कि जब दो सालों में यूक्रेन में 500 बच्चे मारे गए तो पूरी दुनिया चीखने लगी, लेकिन आज Palestine में 1500 बच्चे मारे गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं कर रहा है। लेकिन सवाल तो यहाँ ये भी उठता है कि क्या mehbooba मुफ्ती ये बोलेंगी कि Israel के बेकसूरों की जान हमास जैसे आतंकी संगठन ने ली है? अगर भारत के प्रधानमंत्री दोनों देशों में जो अभी नुकसान हो रहा है, जो भी हताहत हो रहा है, उसके प्रति संवेदना प्रकट कर रहे हैं, तो क्या mehbooba मुफ्ती Palestine का जो समर्थन कर रही है, क्या वो Israel में गई बेकसूरों की जान पर भी अपनी संवेदना जाहिर करेगी? क्या उनके प्रति भी वो मानवता दिखाएंगी? ये सवाल अब लगातार उनसे पूछा जा रहा है। जिस तरीके से उन्होंने आज कश्मीर में फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी की है। जाहिर तौर पर उनके साथ तमाम लोग मौजूद थे, लेकिन ये दिखाता है कि किस तरीके से एक आतंकी संगठन का समर्थन करके देश के लिए खतरा, देश की संप्रभुता के लिए खतरा, ये तमाम राजनीतिक दलों के नेता सिर्फ अपनी सियासी रोटियां सेकने के लिए पैदा कर रहे हैं। फिर चाहे वो महबूबा हो, फिर चाहे वो Congress पार्टी के नेता हो, जो खुलकर फिलिस्तीन के लोगों का और फिलिस्तीन में जो Hamas जैसा आतंकी संगठन है उसका समर्थन कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।